जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप इस वीडियो में एक ऐसे ऐप्स के बारे में जानकारी हासिल करेंगे जिसका नाम है प्रेरणा लक्ष्य ऐप, जिसको 23 फरवरी 2021 को लॉन्च किया गया। बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने किया उद्घाटन। तो आइए हम जानते हैं कि प्रेरणा लक्ष्य ऐप्स क्या है और इसका क्या मकसद है बेसिक शिक्षा में इसको लॉन्च करने का। प्रेरणा लक्ष्य ऐप 23 फरवरी 2021 को लॉन्च हुआ है। बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से संचालित प्राथमिक और जूनियर विद्यालयों में अगर किसी कारण कारण बच्चों School नहीं पहुंचता है तो उसकी पढ़ाई नहीं छूटने पाएगी। इस ऐप के माध्यम से बच्चों के सीखने का स्तर भी पता चलेगा। इसके लिए बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने बुधवार को प्रेरणा लक्ष्य ऐप लॉन्च कर दिया। ये आप लोगो जो है देख रहे हैं, ये प्रेरणा ऐप इस तरीके से आप प्ले स्टोर में सर्च करेंगे प्रेरणा लक्ष्य ऐप करके, तो इस तरीके से इसका जो फीचर आपको दिखाई देगा। इसको आप इंस्टॉल करके आप department of basic education Uttar Pradesh करके है, नीचे आप यहाँ पे देख रहे हैं प्रेरणा लक्ष्य ऐप डाउनलोड करने के लिए डायरेक्ट Link दिया गया, इस Link का भी प्रयोग करके आप कर सकते हैं। लेकिन इसको इंस्टॉल अगर आप करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर में जाइए, प्रेरणा लक्ष्य ऐप करके आप सर्च करिए, तो इस तरीके का जिसका लोगो दिखाई दे आपको लोगो, तो आप समझ जाइए कि ये यही है department of basic education Uttar Pradesh करके। तो इस तरीके से आपने इसे जाना। आगे हम ये जानेंगे कि निशातगंज एनसीईआरटी परिसर में बेसिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह और अपर शिक्षा निदेशक ललिता पांडे की मौजूदगी में ऐप्स लॉन्च करते हुए डॉक्टर द्विवेदी ने कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के निर्देशन में शिक्षा बेसिक शिक्षा विभाग निरंतर प्रगति की ओर अग्रसर है। मुख्यमंत्री बच्चों की शिक्षा के प्रति बहुत ही चिंतित रहते हैं और बच्चों को बेहतर शिक्षा मिले इसका प्रयास लगातार करते हैं। इसलिए प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों में फर्नीचर, चहारदीवारी, शौचालय, स्वच्छ पेयजल, विद्युतीकरण सहित अन्य सभी आवश्यक व्यवस्थाएं कराई जा रही हैं। बच्चों को बेहतर ढंग से ऑनलाइन शिक्षा प्राप्त करने का कार्य किया जा रहा है। शिक्षक एवं शिक्षिकाओं को नवीन एवं तकनीकी शिक्षा प्रदान करने हेतु शिक्षकों को ऑनलाइन प्रशिक्षित करने का कार्य भी किया जा रहा है। डॉक्टर द्विवेदी ने बताया कि प्रेरणा लक्ष्य ऐप एक परिवर्तनात्मक असेसमेंट टूल है, जिसके माध्यम से शिक्षकों एवं अभिभावकों द्वारा यह जानकारी की जा सकेगी कि बच्चों के सीखने का स्तर क्या तथा उन्हें कक्षावार बच्चों की कौन सी दक्षताओं की संप्राप्ति के लिए अधिक ध्यान दिया जाना है। यह पूर्णतः निःशुल्क है। ऐप का प्रयोग ऑफलाइन किया जा सकता है, अर्थात इसे आपके मोबाइल में अगर इंटरनेट है तब भी चलेगा, अगर नहीं भी है तो आप इसे ऑफलाइन भी इसका यूज कर सकते हैं। अर्थात इसमें किसी भी प्रकार का नेट या इंटरनेट रिचार्ज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर इस ऐप्स को आप यूज करना चाहते हैं।
इस तरीके से इस तरीके से।
तो इस इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से मैंने प्रेरणा लक्ष्य ऐप के बारे में बताया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आप सभी सम्मानित प्रिय देशवासियों और मेरे YouTube चैनल से जुड़े हुए लोगों को शिक्षा जगत से जुड़ी हुई नवीनतम Update के साथ साथ Diksha, निष्ठा, Manav Sanpada, ई विज्ञान, गणित आदि की जानकारी।